नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं मोस्ट कॉमनली यूज सिरप के बारे में। देखिए बहुत सारा सिरप है, उसको लेकर आए हैं। फर्स्ट में रखा गया है एंटी स्पास्मोडिक सिरप के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, मतलब कि पेट के दर्द में यूज़ किया जाने वाले सिरप इसको कहते हैं। दूसरा जो है एंटी डायरियल इसको बोलेंगे, मैंने डायरिया में यूज़ करने वाली सिरप है। अगला जो है वो है गैस्ट्रोटाइटिस, मतलब कि जब आपको गैस्ट्रिक से रिलेटेड प्रॉब्लम हो, ये जनरली बच्चों वाली दवाइयाँ हैं, तो ये गैस्ट्रोटाइटिस की दवाइयाँ हैं। और उसके बाद फिर जो सिरप है वो कफ का सिरप है, जब कफ हो जाते हैं बच्चों में उसमें यूज़ किया जाने वाली ये सिरप है। तो आइए स्टार्ट करते हैं, आपको बताएंगे वन बाय वन कि कैसे इसको यूज़ किया जाता है और किन बच्चों को दिया जा सकता है, कितने एज के बच्चों को दिया जाता है, क्या क्या नाम है। तो लास्ट तक ज़रूर देखिए ताकि आपको हम बहुत क्लियर वे में बता सकें। देखिए फर्स्ट में जो रखा गया है वो स्पेलर पी है। इसका जो यूजेस है वो पेट दर्द में और गुर्दे के दर्द में, मतलब किडनी पेन में, इंटेस्टाइनल पेन में या फिर बाइलरी पेन, इन सभी समस्याओं में इसका यूज़ किया जाता है। अब ये जनरली बच्चों में दिया जाने वाली सिरप है। तो देखिए डोज़ का बात करें तो five M G five M L में प्रेजेंट होता है। अब इसको दिया कैसे जाता है, तो एक से लेकर छः साल का अगर बच्चा है तो उसको वन टीस्पून फुल दिया जाता है, मतलब कि एक चम्मच जो है दिन में तीन बार दिया जाता है, टी डी एस लिखा हुआ है तो, तो ऐसा कुछ होता है। और ये जो टी एस एफ है ए टीस्पून फुल होता है, मतलब कि एक चम्मच, तो ऐसा कुछ होता है। अब ये जो छः से बारह साल का बच्चा है तो उसको टू टी एस एफ दिया जाता है, यहाँ पे टू होगा, उसको two teaspoon full T D S दिया जाता है, मतलब कि दो चम्मच दिन में तीन बार दिया जाता है। अगला जो है वो कोलिक सिरप है। देखिए कोलिक सिरप जो है इसका भी यूज़ जो है वो दर्द में यूज़ किया जाता है, जैसे गैस हो गया या फिर पेट में दर्द हो गया, सूजन हो गया या फिर शिशु के पेट में दर्द है तब उसमें यूज़ किया जाता है। अब देखिए साइड इफ़ेक्ट का बात करें तो ये जी मिचलाना हो सक हो सकता है, कब्ज़ हो सकता है, डायरिया हो सकता है, तो ये सभी समस्याएं हो सकती हैं साइड इफ़ेक्ट के तौर पे। अब डोज़ का बात करें तो कब देना होता है, कैसे देना होता है, तो एक साल से लेकर छः साल का अगर बच्चा है तो उसको एक चम्मच दिन में तीन बार दिया जाता है, और वही छः से लेकर बारह साल का बच्चा है तो उसको दो चम्मच दिन में तीन बार दिया जाता है। तो ऐसा कुछ ये होता है। अगला जो है वो है स्पास्मोडिन। अब देखिए इसका जो यूजेस है वो भी दर्द में ही यूज़ किया जाता है, मतलब कि ये भी जो सिरप है ये एंटी स्पास्मोडिक सिरप ही है। तो देखिए इसको भी एब्डोमिनल पेन में यूज़ किया जाता है या फिर पेट में ऐंठन है, स्पास्म है तो उसमें यूज़ किया जाता है, इंटेस्टाइनल पेन है मतलब कि आंत में दर्द है तब उसमें यूज़ किया जाता है। साइड इफ़ेक्ट का बात करें तो ये कॉन्स्टिपेशन हो सकता है, कब्ज जिसको बोलते हैं, या फिर डाइजीनेस हो सकता है, चक्कर आना, ये सभी समस्याएं साइड इफ़ेक्ट हो सकती हैं। अब देखिए डोज़ का बात करें तो एक से लेकर छः साल का अगर बच्चा है तो उसको एक चम्मच दिन में तीन बार दिया जाता है। तो एक चम्मच दिन में तीन बार दिया जाता है। वही छः साल से लेकर बड़ा बारह साल का बच्चा है तो उसको दो चम्मच दिन में तीन बार दिया जाता है, दो चम्मच तीन बार दिया जाता है। I hope कि आपको समझ में आ रहा होगा। अगला जो है वो डायरिया का सिरप है, मतलब कि जब आपको डायरिया हो जाए, छोटे बच्चों को डायरिया हो जाता है तब उसमें दिया जाने वाली दवाइयाँ जैसे क्यू पेलॉक्स जेड है, तो इसका यूजेज जो है वो जब डायरिया हो जाए, दस्त हो जाए तब उसमें दिया जाता है। तो यूजेज जो है दस्त में, डायरिया में, लूज मोशन में किया जाता है, वोमिटिंग में किया जाता है, या फिर गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल इशू है तब इसमें यूज़ किया जाता है। साइड इफेक्ट का बात करें तो ये कॉन्स्टिपेशन हो सकता है, कब्ज या फिर डिस्कम्फर्ट, असहजता जैसी समस्याएँ हो सकती हैं बच्चों में। अब देखिए डोज का बात करें तो एक से लेकर छः साल का अगर बच्चा है तो उसको एक चम्मच दिन में तीन बार दिया जाता है ये भी। और ये अगर छः से बारह साल का बच्चा है तो इसको दो चम्मच दिन में तीन बार दिया जाता है। तो ऐसा कुछ ये दिया जाता है। अगला जो है फ्लैजल सिरप है। देखिए फ्लैजल सिरप है, इसमें जो मिला होता है वो मेट्रोनीडाजोल मिला होता है, बेंजोइल मेट्रोनीडाजोल मिला होता है। इसका कंपोजिशन बात करें तो अब देखिए ये किसमें यूज़ किया जाता है, तो ये डायरिया में यूज़ किया जाता है, दस्त में, या फिर स्किन इन्फेक्शन है तो उसमें यूज़ किया जाता है, या फिर आ, आ, किसी प्रकार का लॉन्ग इन्फेक्शन है तब वो यूज़ किया जाता है, लंबा संक्रमण है, या फिर इंटेस्टाइनल इन्फेक्शन है, आंतों में संक्रमण है तब यूज़ किया जाता है, या फिर लूज मोशन जैसी समस्याओं में यूज़ किया जाता है। तो ऐसा कुछ ये होता है। अब देखिए लेने का जो डोजेज है वो साइड इफ़ेक्ट जो है वो हो सकता है कि आपको डाइजीनेस आ सके या फिर नाउजिया हो सके, तो ये सभी समस्याएँ हो सकती हैं। डोज का बात करें तो एक साल से लेकर छः साल का अगर बच्चा हो तो उसको एक चम्मच दिन में तीन बार दिया जाता है। वही छः साल से अगर बारह साल का बच्चा हो तो दो चम्मच दिन में तीन बार दिया जाता है। I hope कि आपको समझ में आया होगा। अगला जो है वो है बिस्मोल बिस्मथ। अब देखिए ये जो सिरप है ये भी बिस्मथ के नाम से बहुत मार्केट में अवेलेबल होता है। जैसे इसका यूजेज जो है वो डायरिया में यूज़ किया जाता है, या फिर पेट की खराबी समस्याओं में यूज़ किया जाता है, या फिर गैस है, अपच है, या फिर पेट में जलन है, या फिर फूलने जिसको परिपूर्णता बोलते हैं उसमें यूज़ किया जाता है। अब देखिए साइड इफ़ेक्ट का हो सकता है इसमें बेटर टेस्ट, कड़वा स्वाद होना, या फिर नाउजिया हो सकता है, जी मिचलाना, ये सभी समस्याएँ हो सकता है। अब देखिए एक से लेकर छः साल का अगर बच्चा है तो उसको एक चम्मच दिन में तीन बार दिया जाता है। वही छः से लेकर अगर बारह साल का बच्चा है तो उसको दो चम्मच दिन में तीन बार दिया जाता है। I hope कि आपको समझ में आया होगा। अगला जो है वो गैस्ट्राइटिस का सिरप है। देखिए गैस्ट्राइटिस मतलब कि आपके पेट में गैस बनना कारण पेट दर्द होता है तब उसमें यूज़ लिया जाता है। इसमें बहुत सारा सिरप है, जैसे कि लजीता एडवांस है, इसका जो कॉम्पोजिशन है वो सोडियम एल्जिनेट, पोटेशियम बाइकार्बोनेट मिला होता है इसमें। देखिए इसका यूजेज जो है वो अपच में यूज़ किया जाता है, पेट में जलन हो या फिर एसिड रिफ्लेक्स जैसी समस्याएँ हैं तब यूज़ किया जाता है, गैस्ट्रोटाइटिस में यूज़ किया जाता है। देखिए इसका साइड इफेक्ट भी हो सकता है कि आपको आपको अल्टिकेरिया जैसी समस्याएँ हो सकती हैं, या फिर ब्रोंकोस्पाज्म जैसी समस्याएँ हो सकती है, या फिर एनाफाइलैक्टिक रिएक्शन जैसी समस्याएँ हो सकती हैं। डोज का बात करें तो एक से लेकर छः साल का अगर बच्चा है तो उसको एक चम्मच दिन में तीन बार दिया जाता है। वही अगर छः से लेकर बारह साल का बच्चा है तो दो चम्मच दिन में तीन बार दिया जाता है। I hope कि आपको समझ में आया होगा। अगला जो है वो गेविस्कोन है। देखिए इस सिरप का जो यूजेस है वो पेट में जलन हो या फिर अपच हो, पेट खराब हो, तब इसमें यूज़ किया जाता है। इसका वोमिटिंग में भी इसका साइड इफ़ेक्ट जो है वो वोमिटिंग हो जाता है, या फिर कॉन्स्टिपेशन हो सकता है, या फिर डायरिया हो सकता है। ये सभी साइड इफ़ेक्ट इसके होते हैं। लेने का जो डोजेज है, जो एक से लेकर छः साल का अगर बच्चा है तो उसको एक चम्मच दिन में तीन बार दिया जाता है। वही छः से लेकर बारह साल का बच्चा है तो दो चम्मच दिन में तीन बार दिया जाता है। I hope कि आपको समझ में आया होगा। अगला जो है सिरप जो है डिजैक्स एमपी के नाम से ये अवेलेबल होता है। अब देखिए इसका जो यूजेज है वो भी पेट जलन में यूज़ किया जाता है, या फिर अम्लता एसिडिटी जिसको बोलते हैं उसमें यूज़ किया जाता है, या फिर ज्वर ज्वर में यूज़ किया जाता है। अब साइड इफ़ेक्ट का बात करें तो साइड इफ़ेक्ट जैसी हो सकता है, ब्लर विजन जैसी समस्याएँ हो सकती है, कॉन्स्टिपेशन हो सकता है, या फिर डायरिया हो सकता है, ड्राई माउथ जो होता है, सूखा मुंह, तो वो हो सकता है समस्याएँ। देखिए लेने का जो डोजेज है वो एक चम्मच दिन में तीन बार लिया जाता है, एक से छः साल के बच्चों को दिया जाता है। वही छः से लेकर बारह साल का बच्चा तो दो चम्मच दिन में तीन बार दिया जाता है। तो ऐसा यूज़ किया जाता है। अगला जो है वो सिरप कफ के लिए। देखिए कफ के लिए जो सिरप है इसमें भी कुछ कुछ साइड इफ़ेक्ट होते हैं, जैसे कि फर्स्ट जो सिरप है वो रॉन्डेक है, सी है। देखिए इसका यूज़ जो है वो ठंड लगना, कोल्ड में, ड्राई कफ में, या फिर फ्लू बुखार में, एलर्जीज में, या फिर ब्रीदिंग अनलेस जैसी समस्या में यूज़ किया जाता है। साइड इफ़ेक्ट का बात करें तो हो सकता है तंद्रा जैसी समस्याएं या फिर इंसोम्निया जैसी समस्याएँ हो सकती हैं, नींद ना आना, तो ऐसा कुछ ये होता है। अब देखिए लेने का जो डोजेज़ है वो एक साल का, एक साल से छः साल का बच्चा है तो उसको एक चम्मच दिन में तीन बार दिया जाता है। वही छः से छः साल से लेकर बारह साल का बच्चा है तो उसको दो चम्मच दिन में तीन बार दिया जाता है। I hope कि आपको समझ में आया होगा। अगला जो है प्लूमोनोल है। देखिए प्लूमोनोल जो है इसका भी यूजेज जो है वो कफ जैसी समस्याओं में ही यूज़ किया जाता है, जैसे वीर्य निष्कर्षक या फिर एलर्जी के लक्षणों में, या फिर बहती नाक या फिर आँख से पानी आना, इन सभी समस्याओं में यूज़ किया जाता है, या फिर कफ जैसी समस्याओं में यूज़ किया जाता है। साइड इफ़ेक्ट का बात करें तो इससे हो सकता है ख़तरनाक नींद आना, ये हो सकता है क्योंकि इसमें अल्कोहल होता है हल्का। और अगला जो है सिर दर्द जैसी समस्याएँ हो सकती हैं बच्चों को। अब लेने का जो डोजेज है वो भी सब सेम होता है, जैसे कि एक से लेकर छः साल का अगर बच्चा है तो उसको एक चम्मच दिन में तीन बार दिया जाता है। वही छः से लेकर बारह साल का बच्चा है तो उसको दो चम्मच दिन में तीन बार दिया जाता है। वैसे बिना डॉक्टर के सजेशन के ना दे, हो सकता है प्रॉब्लम इससे। अगला जो है सिरप हाइड्रालीन है। ये देखिए, ये सिरप जो है कुछ इस प्रकार का ये होता है और इसका जो यूजेज है वो कफ में या फिर विजिन में या फिर चेस्ट पेन, चेस्ट कंजेशन में या फिर अस्थमा, एलर्जी, इन समस्याओं में यूज़ किया जाता है। साइड इफ़ेक्ट का बात करें तो इससे हो सकता है ड्राई इफेक्ट, सूखा प्रभाव जैसी समस्याएं, चक्कर आना हो सकता है, नाउजिया हो सकता है, तो ये सभी समस्याएं देखा जाता है। लेने का जो डोजेज है वो एक चम्मच दिन में तीन बार दिया जाता है, वही एक से छः साल के बच्चों को, और छः से बारह साल का अगर बच्चा है तो उसको दो चम्मच दिन में तीन बार दिया जाता है। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पे टी एस एफ का मतलब है टीस्पून फुल, एक चम्मच, एक टीस्पून फुल, और टी डी एस का मतलब होता है कि दिन में तीन बार। तो I hope कि आपको समझ में आया होगा। अगर इसका PDF लेना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम से जुड़ सकते हैं, जिसका प्राइस है फोर नाइन्टी नाइन। वहाँ पे सारे वीडियोस के PDF अवेलेबल होता है, तो आप जुड़ के वहाँ से सारे वीडियोस के PDF को एक्सेस कर सकते हैं और पढ़ के समझ सकते हैं। आपके बहुत काम का ये PDF होगा। तो धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक जय हिंद।